फ्रेंड्स इन दिनों पेट और कमर जरूरत से ज़्यादा चर्वी चिंता का विश्य है यह नहीं सिर्फ देखने में खराब लगती है बलकि इसके कारण थायराइड टीपी वर शूवर जैसी कई बिमारियां भी होती है जी हाँ फ्रेंड्स मैं हूँ डॉक्टर सीमा गुप तो आईए फटावर जान लेते हैं पेट पेट पे चर्वी होने के कारण सबसे पहला अनुवांशिक या हैरीडिट्री फ्रेंड्स शरीर में कुछ फैट सेल अनुवांशिक तोर पर विक्सित होते हैं अगर किसी के परीजन पैरेंट्स इस परिशानी से ग्रस रहे हैं तो आम तोर पर देखा गया है कि इस मामले में पुरुशों के मुकाबले महाईलाएं इसका ज़्यादा शिकार होती हैं पाचंतर खराब होने से थायरेड और शुगर जिसी समस्याएं भी शरीर को घेर लेती हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट हार्मोन में बदलाव आम तोर पर हार्म का स्थ ज्यादा हो जाता है इसी के कारण कमर के असपास चरवी अधिक हो जाती है फ्रेंड्स नेक्स्ट तनाव ग्रस व्रेक्ति एक के बाद एक कई बिमारियों से घिता चला जाता है शरीर में चरवी का बढ़ाना भी उन्हीं में से एक है जब हम तनाव में होते हैं तो प्रक्त में कॉर्टिसोल का स्तर अधिक हो जाता है कॉर्टिसोल शरीर में वसा का स्तर बढ़ा देता है जिससे फैट सेल्स बढ़ जाते हैं और आम तोर पर इस थिती में चरवी पेट के आसपासी बढ़ती है फ्रेंड्स इसके अलावा अन्य बिमारियों के कारण कुछ ब प्रेंड्स मासपेशों में धीलापन जब पेट के आसपास के मासपेशों धीली अफलाबी होने लगती है तो उस जगह में फैट को जगह मिल जाती है बढ़ने के लिए इसके स्नेक्स गलत पोश्चर यह पढ़ने यह सुनने में भले ही अजीब लगे लेकिन इसमें कोई दो राय नहीं है कि गलत अजिए से उटने बैटने से भी शरीद में चर्वी बढ़ने लगती है कमर चुका कर बैटना पेट के आसपस अधिक चर्वी का कारण बन सकता है फेंड्स नेक्स बैट कर काम करने की आदत आदुनिक्ता के जमाने में हमारा जीवन इतना आसान हो पते हैं कि इसारीरी करती विदिया करना ही बन कर दिया है हम अपना हर काम बैठे करने की काशिश करते हैं पिजाए और घर समय करकित करने कि चेखने लेखने पर चीप्प्र Completely पडिशन्ट करते हैं परिदिते हम दिन बर्म क्या कुछ नहीं को कबी कभी तो काम के दबाओं म पसपर चर्वी बढ़ने लगती है तो इससे शरीर में जमा बेकार की चर्वी कम होने लगती है संभव हो तो तेज कदमों से चलना चाहिए पेट कम करने के लिए इस सबसे आसान और सुरक्षी तरीकां बताया गया है फ्रेंड्स नागल दो रानिंग या दोड़ना शरीर को चुस्वा दुरूस रखने के लिए रानिंग से बहतर कुछ नहीं हो सकता दोड़ लगाने से जहां रिदे अच्छे से काम करता है वहीं अतिरिक कैलरी बर्न होती है और धीरे धीरे चलबी भी कम होने लगती है कुद्रा में भी आप दोड़ सकते हैं और उसी तरह के बैनेफिट्स पासकते हैं इसके बाद साइक्लिंग सबसे बहतर वह आसान कार्डियो अक्सेसाइज माना गया है रिदे के लिए बहुत अच्छी है इससे जहां पैरो टांगो और जांगो की अच्छी अक्सेसाइज ह होता है रिदे के बहुत अच्छा है इससे ना सिर्फ वजन कम होता है और अपे तो शरीर भी बेदर शेप में आच चाता है और इसे घुतनों पर भी असर नहीं पड़ता है आप इसे हवते में एक या दो बार कर सकते हैं अगर आपने पहले कभी ताराकी नहीं की है तो इस लेकिन ध्यान रखेंगी जिम में वे ट्रेनिंग सिर्फ ट्रेनर की देखरेक में ही करें आईए अब जानते हैं कुछ योगासन सबसे पहले सेतु बंद योगासन इस आसन को करने से पेट और कमर के पास की जमी फैट को कम करने में मदद मिलती है साथ ही पेट और जांगों खड़ी एक तरफ जुक गई है तो यह आसन उसे भी ठीक कर देता है तो आईए कैसे करें जमीन पर पीच के बल लेट जाएं और दोनों घुटनों को मोड़ें और पैरों की तलियों को जमीन पर टिकाएं इसके बाद दोनों बाहूं को पैरों की तरफ सीधा रखें हतेले जमीन पर टिकी होनी चाहिए जैसा कि वीडियो में दिखाया है अब नाथ छोड़ते हुए गमर को उपर की और उठाएं जबकि पैरों वो हाथों को उसी स्थिती में रहने दें करीब 30 सेकंड इसी अवस्था में रहें और रहने के बार धीरे-धीरे समाने मुद्रा में लौ हैं इसे नहमित रूप से करने पर कब्स गैस एसिटीट जैसी समस्था भी गायब हो जाती हैं पेट की नसे मजबूत होती हैं और हमारा डैजेस्टिल सिस्थम अच्छे से काम करता है तो कैसे करें जमीन पर सुखासन की मुद्रा में बैट जाएं आंके बंद कर लें धीरे आते हैं बस वैसे ही आपको नीचे जैसे आप नाक साफ कर रहे हैं ऐसी मुद्रा में अपना सांस बाहर को छोड़ना है प्रति दिन इस आसन के पांच चक्र सुबह शाम खाली पेट करने से लाब होगा साफधानी यही है कि सुबह खाली पेट ही आसन करना चाहिए और इसक कि है असन है करने में लेकिन मुटापा करने में बहुत ही इफैक्टिव है भुखे रूपसे से नाड़ी शोधन प्रानयाम भी कहते हैं फ्रेंट्स आयूरवेद में इससे शरील इरत का परवा ठीक से होता है कैसे करें जमीन पर सुखासन की मुद्रा में बैठ जाएं आंक को अंदर खींचें और पांस तक गिनने के बाद दाईं तरफ से नाग को बंद करके बाईं तरफ से सांस को चोड़ें इस तरह कर अपनी कैपसिटी के इंसल चाहसे पांच बार कर सकते हैं सावधान यही है कि हिजदे रोगों और हाई बलेट प्रेशर के रोगी को एक ट्र यही है इसको करने से पेट की मास पेशिया मजबूत होती है और इसे रोज दस मिनट करने से पेट अंदर हो जाता है कैसे करें सबसे पहले वज रासन यानि आप घुट्टों के बल बैट जाएं और पूरा वजन एडियों पर डालें अपनी कमर को सीधा रखते हुए सांस लेते हुए हाथों को सीधा ऊपर ले जाएं और सांस चोड़ते हुए आगे तरफ जुक जाएं कोशिश करें आपका सिस्थ जमीन से लग जाए और हाथ सीधे रखें कुछ सैकेंड इसी सिती में रहते हुए सांस लेते हुए वापिस उठें सावधानी यही है कि अगर पी जमीन पर लेट जाएं अपनी एडी और पंजो को आपस में मिला लें आपके दोनों हाथ कमर के साथ सटे होने चाहिए हतेलियन जमीन के और होनी चाहिए अब अपने दोनों पैर हाथ वा गजदन को समाना अंतर ऊपर की तरफ उठाएं ताकि शरीर का पूरा भार आपके न प्रेगनेंट लेडीज को भी नहीं करना चाहिए समय है कि खान पान में क्या शामिल करें कि हमें पेट पर चर्वी ना जमें अगर हम खान पान को संतुलित नहीं रखते हैं जितनी भी एकसराइस कर लें पेट की चर्वी कम नहीं होगी तो नुबे उठते ही करीब दो गिल पान से शर्तिया वजन कम होता है नाश्ता ये से 15 मिनट पहले तरी 5-6 बदाम खाएं इस बदाम को रात भर पानी में भीगो कर रखें सुबे छिलका उतार कर खाएं बदाम खाने से शरी को जरूरी पोशकता तो मिठते हैं बदाम में फाइबर होता है जो भूग को मिठात प्रेंट्स नाश्ता कम पैट वाले दही के साथ दो चापाती खा सकते हैं इसकी जगे दो ब्राउन बैड भी ले सकते हैं जिस पर बदाम वाला बटर लगा सकते हैं इनकी जगे एक कलूरी ओर्ट्स भी खा सकते हैं प्रेंट्स दो घुटे के बाद अगर आप सुबे समय पनाश्ता कर लेते हैं तो 11 बजे के असपस कोई भी फल खा सकते हैं या फिर फ्रूट सालड भी खा सकते हैं प्रेंट्स दो पहर का खाना खाने से पहले सबजियों का सालड ज़रूर खाएं सलाथ खाने से शरीर को अतरित फाइबर मिलता है इसके बाद एक या दो रोटी और साथ में मिक्स सबसी वो उबली दाल ले सकते हैं अगर डॉन वेज खाते हैं तो मचली का एक टुकड़ा ले सकते हैं कोशिश करें कि खाना एक बज़े तक खा लें फ्रेंट्स शाम को डिनर से पहले शाम करीब पांच बज़े एक फल या फिर एक गिलास बीना किर वाल फ्रेंट्स दूरी बनाएं शक्कर युक्त वरिबाबंद खादे पदात खानों से स्टाज चिक्ट खादे पदात जैसे चावल नूडल्स पास्का और ब्रेट से इनके ब्राउन राइस ब्राउन राइड का सेविश करना चाहिए तंबाकुई शराव वो सिग्रेट से पर पानी पीना सहत के लिए रहो जरूरी है पानी तबी नहीं पीना चाहिए जब आपको प्यास लगी हो या फिर गला सूख रहा हो हर चैस समय पर थोड़ा सा पानी पीना चाहिए पानी पीने से ओवरिटिंग के अदत कम हो सकती है फ्रेंट्स नाश्ता करना ना भोलें जितन प्रेंट जो इसमें एंटी अपसिडेंट गुन होते हैं जो मुटापा चर्वी घटाने में सहायक होते हैं इसे दिन भर में कम से कम 2-3 ग्रीन टी पी सकते हैं साथ ही प्रेश्यम युक्त खादे पदात लेनी चाहिएं जिनमें की अवकेलो, केला, पपीता, आम और खरपूजे में पुर्पूर मात्रा में प्रेश्यम होता है जो शरीर में पानी की कमी नहीं होने देता है और वजन कम करने में एल्प करता है फ्रेंड साथ ही फालो, सबजी या दिन भर में थोड़ी-थोड़ी मात्रा निटन का सेवन करते रहना चाहिए इससे भूख कम लगेगी और मोटापा कम करने में मदद मिलेगी फ्रेंट साथ, यह समूदी संभव होतूं दिन के शिवाद फौलों के समूदी के साथ करें खासकर तर्बूज की समूदी के अद्रीन करना चाहिए तर्बूज में परियाप मात्रा में पानी होता है इसे खाने के बाद पेट भरा रहता है और कुछ खाने का मन नहीं करता ऐसे में जब आप खाना नहीं खाएंगे तो संभावे की पेट की चर्बी कम होगी फ्रेंड साथ की पूरी नींद लेना भी बहुत जरूरी है फैट को कम करने के लिए घर किसी को साथ से 8 घंटे की नींद लेनी ही चाहिए कम से कम या जादा सोना दोनों ही वज़न बढ़ाने के लिए एहम कारण है अगर आप फुरी मिन सोते हैं तो पाचन तंदर अच्छे से काम करता है और भोजन को पचाता है फ्रेंड्स कमर या पेट पस जमी चर्बी ऐसी समस्या नहीं है कि उसे दूर ना किया जा से बस जरूरत है तो तह दिन चर्या का पालन करने और नियमित वहयाम करने की आई हो फ्रेंड्स आपको ये सारी चानकारी अच्छी लगी होगी बने रहे चैनल आई रूप काईट के साथ आज ही सब्सक्राइब करें और ऐसे ही अप्डेट्स पाने के लिए